नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका To The Point YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में समझेंगे NCERT Class 6 का ज्योग्राफी Part 7। अगर आपके आसपास अवेलेबल हो तो आप पेन और पेपर लेकर वीडियो के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करेंगे हम अपने प्रीवियस पार्ट के होमवर्क या फिर प्रैक्टिस क्वेश्चंस के साथ। पहला क्वेश्चन था, भारतीय रेल का इकलौता सी ब्रिज कौन सा है या which is the only sea bridge of Indian railways. तो आप इस इमेज में देख सकते हो, ये है वो सी ब्रिज, इसका नाम है Pamban Railway Bridge. ठीक है, Pamban Railway Bridge. और ये जोड़ता है भारत के मुख्य भूभाग, यहां पर देखो इस भूभाग को Rameshwaram नाम का एक टापू है इधर, ठीक है, आपने सुना होगा, Rameshwaram को जोड़ता है मेनलैंड से। ठीक है, श्रीलंका के इस भाग की तरफ टापू है भारत का Rameshwaram, जिसको जोड़ता है मेनलैंड से। ठीक है, क्लियर होगी बात। और अगर आपने एक मूवी देखी हो, काफी फेमस मूवी थी, जिसमें ऐसा कोई एक सीन था, लीड कैरेक्टर राहुल अपने दादा या दादी की अस्थियों को विसर्जित करने के लिए Rameshwaram जाने की कोशिश करता है। ठीक है, शायद इससे आप समझ पाओ।
Don't underestimate the power of a common man.
याद आई मूवी? बिल्कुल, तो वो सीन भी शूट हुआ था पंबन ब्रिज के पैरेलल, जो एक रोड ब्रिज है इस पे। ठीक है, अब आपको याद रहेगा, भारतीय मुख्य भूमि से Rameshwaram को जोड़ने वाला जो पुल है, रेलवे ब्रिज, उसको कहते हैं Pamban Railway Bridge. और ये क्यों हाल फिलहाल में न्यूज में? क्योंकि इसका रिकंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट किया जा रहा है भारतीय रेल द्वारा। ओके, बहुत बढ़िया। सेकंड क्वेश्चन था, चाबहार बंदरगाह किस खाड़ी में स्थित है? Chabahar port is in which gulf? तो यहां पर आप देख सकते हो, ये है चाबहार पोर्ट और ये है गल्फ ऑफ ओमान। क्लियर होगी बात? बहुत बढ़िया। क्योंकि चाइना और पाकिस्तान का जो सीपैक है उसके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण पोर्ट है ग्वादर, इधर, ठीक है, ये इधर से होता हुआ, इसको काउंटर करने के लिए, यानी कि जो भारत की सुरक्षा है उसको सुनिश्चित करने के लिए भारत और अफगानिस्तान ने मिलकर यहां पर बनाया चाबहार पोर्ट। और इन दोनों की जो स्ट्रेट दूरी है, यानी इन दोनों के बीच की, ये है 72 किलोमीटर। तो अब आपको क्लियर हो चुका होगा चाबहार पोर्ट की इंपॉर्टेंस और कहां पर वो स्थित है।
बहुत बढ़िया। आज की वीडियो का पहला पॉइंट कह रहा है हमारे वायुमंडल यानी कि जो हमारा वायुमंडल Atmosphere है उसमें 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक Atmosphere है। जो पृथ्वी है, ये देखो यहाँ पर हमारी प्यारी पृथ्वी है, इससे 1600 किलोमीटर की एवरेज जो हाइट है वहां तक पृथ्वी का वायुमंडल पाया जाता है, यानी कि अर्थ का Atmosphere पाया जाता है। क्लियर होगी बात? लेयर्स वगैरह हम आपको आगे डिस्कस करेंगे जब वो टॉपिक आएगा। बढ़िया। सेकंड पॉइंट था पृथ्वी के वायुमंडल या Atmosphere में कई गैसें पाई जाती हैं। ये तो हमें क्लियर है कि जो हमारा ये वायुमंडल है, Atmosphere, ये बहुत सारी गैसों के मिश्रण से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। और उनमें से जो मुख्य गैसें हैं वो इस प्रकार हैं। पहली है नाइट्रोजन 78%, सेकंड है ऑक्सीजन 21%, रेस्ट 1% में आ जाती है कार्बन डाइऑक्साइड 0.04% और जो अदर गैसेज हैं यानी कि 0.96% जो अदर गैसेज हैं उनमें आ जाती है मुख्यतः आर्गन गैसेज। ठीक है, अब आपको क्लियर होगी बात? बहुत बढ़िया। इसमें एक नोट करने वाला पॉइंट है कि नाइट्रोजन गैस जो है वो प्राणियों के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इससे वो कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंटल न्यूट्रिशंस को बना पाते हैं और इसको बहुत अच्छे से हम पढ़ेंगे जब ये साइंस वाले पार्ट में आएगा। अभी तक आपको फिलहाल ये पता होना चाहिए। यहां तक क्लियर है चीज? बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट कह रहा है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 पृथ्वी द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित कर लेती है, ठीक है, जिससे पृथ्वी गर्म रहती है। अब ये क्या कहना चाह रहे हैं इसको समझते हैं। यहां पर देखो इमेज में atmosphere with lower CO2 levels, यानी कि जो नेचुरल CO2 level है, ठीक है, अगर वैसा रहेगा तो कैसी होगी पृथ्वी की जो गर्मी है वो, ठीक है, उसका लेवल। ये है सन, इसकी रेज पड़ी पृथ्वी पर, ये ब्लू वाला पार्ट देख रहे हो स्काई ब्लू टाइप में, ये है CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। अब जब ये कम होगा ना इसका लेवल, तो ये हीट को कम अब्जॉर्ब कर पाएगी, समझ रहे हो, यानी कि यहां से आई हीट, यानी कि प्रकाश आया, वापस गया, परावर्तित हो गया, तो वो ज्यादा मात्रा में परावर्तित हो पाएगा अगर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल कम होगा। क्लियर हो रही है बात? अगर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल कम होगा यहां पर, तभी तो ज्यादा हीट परावर्तित हो पाएगी, यानी कि जो प्रकाश है वो ज्यादा परावर्तित हो पाएगा वापस अंतरिक्ष में, ठीक है।
लेकिन सेकंड इमेज में अगर आप देखो तो atmosphere with higher CO2 level, इसका मतलब है कि अब जो यहां पर CO2 देख रहे हो ये थोड़ी ज्यादा डार्क हो गई, यानी कि बहुत ज्यादा सघन होगी, इसकी मात्रा बढ़ गई है हमारे वातावरण में। तब क्या होगा, तब यहां से प्रकाश आया और वापस गया बहुत कम मात्रा में, यानी कि जो ज्यादातर हीट है वो इसने अब्जॉर्ब कर लिया अपने अंदर, उसकी वजह से पृथ्वी का जो तापमान है, समझ रहे हो, वो बढ़ गया। तो यही कंसर्न है जिसके ऊपर आज सारे विश्व में चर्चा हो रही है, आप सुनते भी होंगे, ठीक है, कि CO2 का लेवल बढ़ रहा है, उस वजह से जो पृथ्वी का तापमान है, जो नेचुरल जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो रहा है और उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से कई तटीय शहरों के डूबने तक का खतरा आ गया है। अगर आपने सुना हो तो एक जकार्ता नाम का शहर है इंडोनेशिया में, आप उसके बारे में सर्च करना, उसके ऊपर एक बहुत अच्छी डॉक्यूमेंट्री भी बनी हुई है कि वो विश्व का पहला डूबता हुआ शहर है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। और CO2 जो है पौधों की वृद्धि के लिए भी बहुत ज्यादा आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है कि प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस के लिए CO2 एक अति आवश्यक एलिमेंट है पौधों के लिए। ठीक है, क्लियर होगी बात, बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट कह रहा है Air Density या वायु घनत्व समुद्र तल पर सबसे अधिक होता है। इसका मतलब क्या है? ये मान लो ये मिस्टर एक्स है, सी लेवल हमने पढ़ चुके हैं क्या होता है, ये यहां पर खड़े हैं सी लेवल पे, यानी कि बीच के पास, ठीक है। अब आप देखो अगर ये बंदा यहां पे खड़ा होगा तो इसके ऊपर जितना भी ये जो Atmosphere है, ठीक है, ये मान लो इतना Atmosphere है, तो इसके अंदर अब आपको पता है कि भैया जो हमारा Atmosphere है वो गैसेस से बना है। अब गैसेस कोई जादुई एलिमेंट तो है नहीं, वो भी एक मैटर है और हर एक मैटर छोटे छोटे एटम से बना होता है, ठीक है। तो ये गैसेस के एटम्स हैं। अब आप देखो अगर मिस्टर एक्स यहां खड़ा होगा बीच के पास सी लेवल पे, तो इसके ऊपर सबसे ज्यादा दूरी होगी Atmosphere की, समझ रहे हो, ऊंचाई में, तो ज्यादा पार्टिकल्स इसके ऊपर प्रेशर कर रहे होंगे, यानी कि जो एटम्स हैं वो सबसे ज्यादा होंगे, समझ रहे हो बात। अब आप इनको गिन लो, लगभग ये पचास होंगे, ठीक है, मान के चलते हैं पचास है। लेकिन जब मिस्टर एक्स पहाड़ पर चढ़ जाता है, यानी कि मान लो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गया, यहां पर आ गया, तब तो वो ऊंचाई पे आ गया ना, और क्योंकि ग्रेविटी अपनी तरफ पुल करती है, चाहे कितनी भी छोटी चीज हो कितनी भी बड़ी चीज हो, ठीक है, तो इस वजह से जो ये एटम्स है ना, या पार्टिकल्स है एयर के, वो यहाँ पर कम है और इधर ज्यादा है, यहाँ पर तल की तरफ, समझ लो सी लेवल की तरफ। और क्यों है वो हमें पता चल गया है, क्योंकि ग्रेविटी पुल कर रही है अपनी तरफ। ठीक है, अब आपको चीज क्लियर हुई, बहुत बढ़िया। तो इसी वजह से जब यहाँ पर बहुत कम एटम्स बचेंगे गैसेस के, तो ऑक्सीजन की भी मात्रा कम हो जाएगी। ठीक है, अब आपको क्लियर हो गया कि Air Density क्या होती है, वायु घनत्व क्या होता है, उसका फर्क किस प्रकार से पड़ता है ऑक्सीजन लेवल पर। क्लियर होगी चीज, बहुत बढ़िया। और हम आगे पढ़ते हैं कि जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं ये कम होता जाता है और इसी कारण क्लाइंबर्स को ऊंचाई पर सांस लेने में दिक्कत होती है। होगी बात क्लियर, बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट है कि वायु या एयर हाई प्रेशर से हमेशा लो प्रेशर की ओर बहती है। अब इसको समझो ये क्या कहना चाह रहा है। मान लो ये मेरे पास एक सिलेंडर है, एलपीजी सिलेंडर है, ठीक है, पूरा भरा हुआ है और ये इसका वायु दाब बता रहा है, Air Pressure. चलो उसे हम छोड़ देते हैं। साथ में एक और हमारे पास सिलेंडर है। अब मैं इन दोनों को लेके गया दुकान वाले के पास, मैंने बोला भैया आप है ना इसमें गैस भर दो इससे निकाल कर, ठीक है, या फिर दोनों को इक्वल कर दो, हाफ हाफ कर दो, हाफ गैस इसमें भर दो, ये पूरा खाली है। तो वो क्या करेगा, यहाँ पे एक नोजल लगाएगा या ऊपर इधर कहीं पे भी, और क्योंकि यहाँ पर जो पार्टिकल्स हैं एयर के, जो एटम्स हैं, आप देखो मान लो वो यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, इधर है, इधर इधर, ऐसे ऐसे करके डॉट डॉट में दूर दूर है, लेकिन इसके अंदर तो वो बहुत ज्यादा पास पास है ना, एकदम प्रेशराइज्ड है, कंप्रेस करके इसके अंदर डाली हुई है वो गैस, समझ रहे हो। और जब वो इसको खोलेगा, ओपन करेगा, तो ये पार्टिकल्स कहाँ भगेंगे, जहां पर उनको जगह मिलेगी, यानी कि वायु और जल हमेशा खाली जगह घेरते हैं, ठीक है, इधर आ जाएगा, इधर भगेंगे वो, समझ गए। इसलिए हमेशा वायु ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर बहती है। क्लियर हो गया पॉइंट, बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट कह रहा है जीव मंडल या बायोस्फीयर को दो भागों में बांटा गया है। पहला है एनिमल किंगडम या जंतु जगत, दूसरा है प्लांट किंगडम या फिर पादप जगत। इसको हम आगे बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जब ये आएगा। थर्ड पॉइंट है जमीन का वो भाग जो आसपास की जमीन से ऊंचा उठा हुआ हो उसे हम पहाड़ी या हिल कहते हैं। इस इमेज में देखो, ये यहाँ पे देखो, ये तो इक्वल पार्ट है यहाँ पर, लेकिन बीच से ये ऊपर उठ गया है, तो इसको कहेंगे हम हिल, ठीक है, यानी कि पहाड़ी। लेकिन ऐसी कोई पहाड़ी जिसकी ऊंचाई 600 मीटर से ज्यादा हो और उसकी एक खड़ी ढलान भी हो, उसे हम कहते हैं माउंटेन या पर्वत। अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि माउंटेन क्या होता है और हिल क्या होता है और दोनों में अंतर क्या है। मेन मतलब कि बेसिक ज्योग्राफिकल जो अंतर है वो क्या होता है उनमें। दिख रहा है यहाँ पर आपको, ये हो गया माउंटेन, खड़ी ढलान है और 600 मीटर से ऊंची ऊंचाई है इसकी, ठीक है, ज्यादा। बहुत बढ़िया। अब हम देखते हैं आज का अपना होमवर्क या फिर प्रैक्टिस का क्वेश्चन क्या है। तो हमारा क्वेश्चन है कि हमारे प्यारे सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है। यहाँ पर सौर मंडल की बात हो रही है, पृथ्वी की नहीं, ठीक है। तो आपको ये बताना है और उसका मतलब कि कहां पर है वो तो ऑब्वियसली आपको पता ही होगा, अगर इसका आंसर पता है तो वो आप कमेंट करके बता सकते हैं। Which is the highest mountain peak of our solar system. यहां तक क्लियर है? बहुत बढ़िया। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही एजुकेशनल और To The Point वीडियोस मिलती रहें। कमेंट करके आप वो टॉपिक या क्वेश्चंस पूछ सकते हैं जो मैं आपको समझाने में असफल रहा। और आप ज्वाइन कीजिए हमारे Telegram Channel को, यहाँ पर आप देख सकते हैं टीटीपी ऑफिशियल को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के थ्रू भी, या फिर आप इसको सर्च कर सकते हैं सिंपल टेलीग्राम ऐप पर। इससे आपको क्या फायदा होगा कि आने वाली वीडियोस की टाइमिंग प्लस टॉपिक्स आपको पहले से पता होंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं अपनी इंस्पिरेशनल पर्सनैलिटी को। ये बहुत ही फेमस इमेज है 2019 की। अगर आप सदर्न पार्ट से इंडिया के तो आपको इनके बारे में जरूर जानकारी होंगी और हो सकता है आपको भी जानकारी हो, आप कहीं पे भी देख रहे हो भारत में। तो आपको बताना है कि ये लेडी कौन है, इनका नाम क्या है, क्योंकि हम ज्योग्राफी को अभी पढ़ रहे हैं, पर्यावरण के भी बारे में पढ़ रहे हैं, तो आपको इनका पता होना चाहिए कि ये कौन है। हिंट आपको दे देता हूं एक कि 2019 में इनको महामहिम राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी के द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, ठीक है। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।